अब दे भी दो यार, लंच में लेट हो रहा हूँ।
हाँ, ये लो।
अरे चोर चोर चोर!
अरे रुको, ये तुम क्या कर रहे हो?
अरे उसके पीछे जा रहा हूँ, सामान लेके भाग गया वो।
Lunchbox ही तो लेकर गया है ना, घर के गहने तो नहीं लेकर गया वो।
अरे तुम कैसी बातें कर रही हो, कैसे जाने दो उसे? अब अपना फ़ोन दो, अभी पुलिस को कॉल करके बताता हूँ।
विक्रम, इतना ओवर रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। उसको भूख लगी होगी बेचारे को, इसलिए लेकर गया है ना।
अरे तुम पागल हो गई हो, कल को कुछ और चुरा के ले जाएगा तो?
नहीं लेकर जाता।
तुम्हें बड़ा भरोसा है, रिश्तेदार है तुम्हारा।
शट अप विक्रम, एक काम करो, तुम ना बाहर से ही खाना खा लेना। Okay bye. अरे आज तुम बड़ी जल्दी घर आ गए।
हाँ, मैं तुम्हारे लिए एक सरप्राइज गिफ्ट लेके आया हूँ।
क्या सच में? क्या लेकर आए हो? ये ये तो वही Lunchbox है ना जो सुबह चोरी हुआ था। ये तुम्हारे पास कहाँ से आया?
मुझे ये कहाँ से मिला वो मैं तुम्हें बता दूंगा। पहले तुम ये बताओ कि तुम्हारी ज्वेलरी इस बॉक्स में कैसे आ गई?
विक्रम, विक्रम मुझे नहीं पता कि ये मेरी ज्वेलरी कहाँ से आई। ये तो घर में तिजोरी में पड़ी थी।
वही तो, ये तो घर में पड़ी थी, फिर ये इस बॉक्स में कैसे आ गई?
मुझे नहीं पता विक्रम।
मैं बताता हूँ, ये तुमने इसमें रखी थी और उसके बाद अपने कज़न ब्रदर हर्ष को बोल के चोरी करवा दी।
ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? तुम मुझ पे इल्ज़ाम लगा रहे हो और मेरा कज़न ब्रदर हर्ष, उसने ये बॉक्स चोरी किया था।
देखो तुम ज़्यादा भोली मत बनो, पता तो मुझे सुबह ही चल गया था जब मैंने पुलिस को कॉल करने के लिए तुम्हारा फ़ोन लिया था।
अरे पर
फ़ोन इधर लाओ, वही पुलिस को कॉल करके सब बताता हूँ।
दीदी Lunchbox मिल गया है मुझे और उसमें जो आपने ज्वेलरी छुपाई है ना वो भी मेरे पास है।
और उसके बाद मैं तुम्हारे ब्रदर हर्ष के पास गया और उससे ये बॉक्स लेके आया। अब तुम मुझे बताओ कि ऐसी क्या मजबूरी थी कि तुम्हें अपने घर में ही चोरी करनी पड़ी?
मैं तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहती थी।
कैसा सरप्राइज?
वो मैं ये ज्वेलरी बेच के तुम्हारे लिए कार खरीदना चाहती थी। देखो, मैं काफ़ी टाइम से देख रही थी कि तुम अपनी उस ख़राब बाइक के साथ कितना स्ट्रगल कर रहे हो। मुझसे ये सब देखा नहीं जा रहा था, इसीलिए मैंने हर्ष को बोल के ये ज्वेलरी बिकवाने को कहा ताकि उससे जो भी पैसे आएंगे उससे मैं तुम्हारे लिए एक कार खरीद सकूं। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो कि मैंने तुम्हें ये सब बिना बताए किया।
It's okay, तुमने ये सब मेरे लिए किया, कोई बात नहीं। पर ये ज्वेलरी तुम्हारे लिए है, मेरी कार के लिए नहीं। तुम्हें क्या लगा मैं इतना स्ट्रगल अपनी पुरानी बाइक पे क्यों कर रहा हूँ? चाहता तो मैं भी नई बाइक ले सकता था, लेकिन मैंने ये सब इसलिए किया क्योंकि मैं हमारी नई कार के लिए पैसे सेव कर रहा हूँ। कुछ कमेटीज़ भी हैं, अब बहुत ही जल्द हम भी कार ले लेंगे।
सच में?
सच में। तुम्हें क्या लगा मैं पिछले तीन चार महीने से इतनी मेहनत क्यों कर रहा हूँ? अब बहुत ही जल्द हमारे पास भी फोर व्हीलर होगी और हम किसी से कम नहीं होंगे।
दोस्तों, पति पत्नी एक दूसरे को कभी परेशान नहीं देख सकते। उस परेशानी को दूर करने के लिए वो कभी-कभी ऐसा कदम भी उठा लेते हैं जो शायद दुनिया की नज़रों में गलत हो। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करें और लाइक और कमेंट करना ना भूलें। Thank you.